एक्सरसाइस 10A, Question No. 2 Question No. 2 का Part A हमाई पास कुछ इस तरह से है कि 25 cents, 80 cents इस सवाल में हमें करना ये है कि इस पूरे values को, इन दुनों values को हमें represent करना है एक A is to B के form में और A over B के form में और इसके इलावा इसको simplest form में भी लेकर आना है यानी के सबसे पहले हम इसको simplest form में convert करेंगे और इसके answer को एक इस तरह से express करेंगे और एक इस तरह से fraction में express करेंगे अब हम अपना solution स्टार्ट करते है इन questions को solve करने से पहले आपको ये देखना होगा कि इन दोनो values की जो units आपके पास वो similar होनी जाएं अगर unit similar नहीं होगी तो सबसे पहले आपको units को similar करना होगा यहां जैसे कि आप यह देख सकते हैं दोनों units हमारे पास same है simply आप इसको इस तरह से उतारेंगे जैसे कि आप previous questions में देख चुके हैं 25 is to 80 5, 5 is a 25 and 5, 16 is a 80 यह आपके पास A is to B के format में आ चुका है आपका answer और दूसरा आप इसी को ठाके 5 is to 16 कर दीजे यह आपके पास A over B के format में answer आ जाएगा यही आपका required answer है अब हम बात करते हैं part B की part B के अंदर 210 degree and 360 degree की बात हो रही है इसमें भी आपको simply यही करना है सबसे पहले देखने कि इनकी unit similar है या नहीं तो इन दोनों की unit similar है आपके पास तो इसलिए आप simply इसको 210 is to 360 करके और आगे इसकी calculation perform करेंगे फाइनली जो आपके पास answer आएगा वो यह आना चाहिए 3 is to 2 और इसके इलावा 3 over 2 पार्ट C को अगर हम देखें तो पार्ट C हमारे पास कुछ इस तरह हैं से है 250 सेंटी मीटर कॉमा 1 मीटर इसका solution बिल्कुल प्रीवेस पार्ट की तरह ही होगा सिर्व इसमें difference यह है 250 सेंटी मीटर इस to 1 मीटर units यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं similar नहीं है मीटर को हम convert करेंगे या तो सेंटी मीटर में या फिर सेंटी मीटर को हम convert करेंगे मीटर में यहां हम conversion perform कर रहे हैं मीटर से सेंटी मीटर में 1 मीटर हमाई पास बराबर होता है 100 सेंटी मीटर के 250 सेंटी मीटर 1 multiply by 100 सेंटी मीटर इन questions को solve करते हुए आप यह खयाल रखीगा कि दोनों यूनिट्स में जो छोटी यूनिट है उसमें conversion perform कीजेगा इससे आगे solution आप खुद perform करेंगे final answer मैं आपको यहां लिख देती हूँ final answer आपके पास आना चाहिए 5 सेंटी मीटर is to 2 सेंटी मीटर इसके इलावा 5 over 2 करके आप इसको fraction form में लियाईएगा अब हम बात करते हैं part D के part D के लिए 80 cents comma dollar 1.20 जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि दोनों यूनिट्स में आप यह देखिए कि छोड़ी यूनिट कौन सी है उसमें conversion कर लिजे जिसे कि यहां पर cents चोड़ी यूनिट है इसलिए हम cents में convert करेंगे 1 dollar बराबर होता है 100 cents के 80 cents is to 1.20 multiply by 100 cents 80 is to 1.20 multiply by 100 will be equal to 1 2 0 cents इससे आगे calculation आप खुद परफॉर्म करेंगे जो final answer आएगा आपके पास वो आएगा 2 is to 3 यहां जो मैंने dots डाले हैं हर जगा यह इस चीज़ को represent कर रहेंगे यहां अभी मजीद कुछ और steps भी आने है वो steps आप खुद solve करेंगे अगर आपको hint चाहिए यह किसी भी किसम की guidance चाहिए तो आप कुछ से number one exercise 10A की वीडियो को refer कर सकते हैं अब हम बात करेंगे part E की part E में हमारे पास 1 kilogram 250 gram और 3 kilogram given है kilogram gram and gram kilogram जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कि हम सबसे smallest unit में conversion perform करते हैं इसलिए हम kilogram से gram में जाएंगे और हम यह जानते हैं कि one kilogram बराबर होता है thousand gram के simply हम यहां पर gram में conversion perform करेंगे one kg thousand gram plus कीजे 250 gram यहां 3 multiply by thousand gram thousand plus 250 one thousand 250 gram and three thousand gram यहां से आगी calculation आप खुद perform करेंगे finally मैं यहां पर answer लिख देती हूँ कि answer क्या आएगा आएगा आपके पास answer आएगा आपके पास five is to twelve या पिर यह फाइनल पार्ट है हमारा पार्ट F three minutes thirty seconds comma one hour सबसे smallest unit यहां हमाई पास second की है जैसे कि हम जानते हैं कि one minute is equal to sixty seconds और one hour is equal to sixty multiply by sixty seconds अब यहां आपने conversion परफॉर्म करनी है three multiply by sixty plus thirty यह आपके पास seconds में value हो जाएगी one eighty यह हमने three minute को convert किया है अगर आपको इसमें confusion हो रही है तो मैं इसे मजीद आपको detail से बता देती हूँ यहां मैं थोड़ी direct stepping involve कर दी दी लेकिन मैं इसे आपको दुबारे से बता रही हूँ step by step perform करके यह three minute है three को आप multiply कीजे sixty से इसके बाद यह जो 30 seconds है इसको यहां add कर दीजे one आ रहे 60 seconds multiply by 60 seconds कर दीजे 180 seconds plus 30 seconds इसको कर दीजे इसको seconds 180 plus 30 210 seconds 3600 seconds simply यहां पर आप calculation perform कीजे 3721 3103 32006 and 0 यह आपके पास final answer होगा इसको आप इस तरह से भी represent कर देंगे तो आपके पास यह A और B के format में भी आ जाएगा इस तरह से आपने यह देखा कि सबसे पहले हमें इन पार्ट में simplest form में convert करना है यानि कि simplest form में लेकर आना है और फिर उसके बाद दो तरह से अपने answer को represent करना है एक A to B के तौर पे और एक A over B के तौर पे